तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे यूटूब चैनल अपकुल प्रोपर्टी में तो आज की इस वीडियो में यह आप मेरे पीछे सुन्दर सा महल बना हुआ देख रहे हैं 125 मीटर याने की डेट सो गज में यह घर मैं आपको दिलाने वाला हूँ तो आपके लिए बैस लोकेशन होने वाली है क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ अंसल गोल्फिलिंक 2 की जो आपका 130 मीटर हाइवे है जो गोर चोक से पैरिफेरल हाइवे और आपको परी चोक से कनेक्ट करता है तो दोनों लोकेशन में प्रोपर्टी सर्च करने वालों के पॉइंट इसका जो गेट है वह 130 मीटर हाइवे से ही एंट्री करता है तो इस लोकल तो इस आपके घर के पास में क्या क्या चीजें है आपका पार्क है मंदिर है को मर्शेल है सारी चीजे वीडियो में दिखा देता हूं चलिए घर से सुरवात करते हैं तो आप यह देख आई है वह आपका 15.62 डैप इसकी है तो ग्रांड फ्लोर यह कंप्लीट है चलिए अंदर से घर दिखा देता हूं घर में जाने से पहले आप देख सकते हैं यह जो आप बच्चे देख रहे हैं यह बिल्कुल बराबर में आपका पार कहीं हैं पर और पार के उस तरह मंदिर है और यह चोटी शी कोमर्शल सोफ है इदर और इस तरीके के आपके दिखिए यहापर पडोशी है और चलिए पहले आप देख लीजिए खुबसूरत सा घर उसके बाद मैं आपको अंसल की लोकलिटी दिखाऊंगा कि किस तरीके के हाउशिज बने हुए किस तरीकी की लोक पार्किंग के लिए तो देखिए इसका जो यहां पर इस पेस है और आप यहां से थोड़ा सा जूम आउट कर लेए एक यहां से एंट्री है इसकी विला की और चलिए मैं देखे गैस पाइपलाइन तो अंसल में सारी चीज़े डवलप्ट है अगर आप बस रोड भी इस प पर बढ़ जाएगी रोड पर भी काम चल रहा है UPS IDC का अधिन अभी आ गई है तो देखिए जैसे ही मैंने एंटर किया यह आपका देखिए सफाई भी कर रहे हैं शीचों की बड़ी मैंटेन रखवाते हैं जो इसके ओनर है इसको विला को की धूल दस्त कुछ ना लगे ब रूफ वगेरा सब कंपलीट वर्क है यह वोड वर्क के साथ तो यह आपका होल हो गया होल के साथ सामने की तरफ एक बैड रूम आपको जहाँ पर मिलता है 125 मिटर की विला में इस तरीके से एक बैड रूम के बराबर में यह आपका वोश्रूम इंगलिश टोइलेट के साथ मिलता है पत्थर वगेरा का इसमें काम कंपलीट है और एक आपका रूम यह वाड़ा मिलता है बैड रूम यह बैड रूम होगया दो बैड रूम देखें और इसमें यह देख रहे हैं यह यह फैन का बोक्ष पड़ा हुआ है जो रूफ फैन है वह इसमें लगा कर और द्वारा दिये जाएंगे और यह इसका पीछे का स्पेस पीछे का स्पेस भी इतना है कि आप यहां पर अपना यूज में इसको जाल लगा के जैसे इन्हों ने लगाया हुआ है जाल लगा के टोइलेट आप निकाल सकते हैं यह इसका यहां पर चलते हैं भी टू रूम सेट फोल और इसका किचन भी देख लेते हैं यह इसका किचन है ये किचल है इसका तो कम्प्लीट विला ये आपको मिल जाती है अंसल गोल्ट लेंक टू में बस आपको यहाँ पर क्या करना है आना है विला के अंदर जन्माश्टमी के दिन एक रादे कृष्ण के नाम से हवन कराना है और अपना नियाफर फैमली को शिफ्ट कराना है तो च विला जो आपने देखी है जो आपके पडोशी है बड़े वी आईपी पडोशी है तो देखा अंसल के बारे में यह आपका छोट असा यहां पर एक शोप भी आपको घर के बाहर ही मिल जाती है तो अंसल के बारे में देखे रोड भी बड़ा अच्छा खासा यह 18 मीटर का है यहां तक और यहां से आगे यह 12 मेंटर का रोड है तो देखिए पार्क विल्कुल घर के आपके यह बराबर में पार्क है और पार्क के उसकोने पे शिव मंदिर भी यहां पर आपको मिल जाता है और यह गेट आप देख रहे हैं यूपी UPSIDC का ही यह गेट है इस गेट के उस तरफ सक्टर UPSIDC है जो इसका मैंटिनेंस है वो आपका UPSIDC लेती है जो इसका आपका टीम है वो UPSIDC में लगता है और इसकी रेजिस्टी भी UPSIDC करती है तो जो इसकी सडकों की देखे पार्क तो इसके डवलप है जो इसकी सडकों की जो अब रिपेर है यह काड़ा सड़क होते ही जो चीज आपको इस रेट में मिल रही है आने वाले टाइम में यही चीज आपको डेड़ करोड से कम में नहीं मिलेगी रीजन यूपी ऐसाइडीसी ने पूरी तरीके से आपका अंसल को ले लिया अपने अधीन अपने अंडर जिसका आपका सड़कों काम UPSIDC ने शुरू करवा दिया है इंडिस्टी एरिये में साइड बीशी अगर मैं आपको दिखाऊंगा बड़े बड़े गड़े थे वहाँ पर तो वहाँ पर काम चल रहा है जैसी वह इंडिस्टी एरिये का काम पूरा होता है आपका UPSIDC रेज सब अंडर ग्राउंड आपका UPSIDC टर की तरही है तो देखिए इसका जो ट्रांसफर चार्ज हैं 10% का है और आपका जो रिजिश्टी चार्ज है साथ पर सेंट का है तो यह इसके आपके एक्स्टरा खड़चे हैं अनसल के तो अनसल में देखिए बड़े अच्छी तो देखिए इसमें A ब्लोक में आपको 13 प्लोट मिलते हैं 500 मीटर के, B ब्लोक में मिलते हैं 25 प्लोट 400 मीटर के, और आपका C ब्लोक में 25 प्लोट 300 मीटर के मिलते हैं, D ब्लोक में 69 प्लोट 200 मीटर के मिलते हैं, E ब्लोक में 24 प्लोट 200 मीटर के मिलते हैं, और F ब्लोक में जि अच्छे लोग अंसल में रहते हैं तो जिन लोगों की प्यारी फैमली है तो मुझे लगता है वो वीडियो देखकर प्यारी फैमली प्यारी सी लोकेशन पर जरूर इसको पर्चेज करेंगे अगर आप ग्रेट नवेड़ा में कहीं भी लेना चाहते हैं तो आप हमें दिये कि विला कि मैं खासियत बता दू आपका इस पे लोन भी हो जाएगा लोन होगा लेकिन प्राइवेट जो आपके फाइनेंसर बैंक होते हैं उनके थुरू गोवर्मेंट बैंक अंसल और यूपीएस इडिशी में लोन नहीं करती रिजन आपका कि इसमें आपका टीम डलता ह है टीम पर ही आपको सारा पैसा देना होता है जो इसका परमिशन टू मोर्गेज है यूपीएस इडिशी तब तक नहीं देती जब तक आप प्रोपर्टी का मालिकान हक रिजिस्टी आपके नाम नहीं हो जाती है आप रिजिस्टी कराईए लोन किसी भी बैंक से यहां पर यह पा सकते हैं इसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं ये अंसल का आप यह मैप देख रहे हैं तो इस मैप में दिखेए सब से पहले दिखिए A, B, C, D, E, F, G इसमें टोटल 6 बिलोक है इन 6 बिलोक में टोटल 405 बिलोट है तो A बिलोक में आपको 500 स्कायर मेंटर के 13 बिलोट मिलते हैं जिनकी डाइमेंशन 16 बाई 31 की है B बिलोक में आपको 400 मेंटर के 25 बिलोट मिलते हैं डाइमेंशन 14 x 28 की है और C बिलोक में आपको 55 प्लोट मिलते है 300 मीटर के जिनकी डाइमेंशन 12 x 24 की है D बिलोक में आपको 69 प्लोट मिलते है 500 मीटर के जिनकी डाइमेंशन 11 x 22 की है और E बिलोक में आपको 84 प्लोट मिलते है जिनकी डाइमेंशन 10 x 20 की है 200ə mtër के और f klok में विला आज मैं आपको दिखाऊंगा यह घर दिखाया है जो घर आपको यह 132 ूच जिनकी डामेंशन 8y 15 dHz एपका सव vibe 15 K define 6's 5 आपका सभी 2K तो यह mean देख रहे हैं तो इस मैप में दिख स्कुर आ ip UPSIDC Housing जो UPSIDC के जो आपके पिलोट है Housing यहाँ पर लगे हुआ अंसल के इस तरफ और ये वाला जो पार्ट है 18 मीटर रोड ये अंसल सुरू हो जाता है और ये वाला रोड 130 मीटर का रोड है यहाँ पर तिलपता चोक बसता है जिस पर आपका Greater Nevada Metro का हब बनेगा आने वाले टाइम में और ये कॉर्णर पर आपका इंडिस्ट्रिल एरिया यहाँ से सुरू हो जाता है तो अंसल में देखे एक दो तीन चार पांच छे टोटल और ये साथ टोटल साथ पार्क है किलब के लिए स्पेस है आपका स्कूल के लिए स्पेस है आपका होस्पिटल के लिए स्पेस है और कोमर्चल के लिए स्पेस है तो चार सो पांच टोटल फैमली के बीच इतनी फैसलेटी इसमें दी गई है